तो हेलो एंड welcome दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करते काफ़ी अच्छे होंगे। और अभी जो मैच कवर करे C B S F T ten league का जो ये बाईसवां मैच कवर करे KWN vs S C A के बीच में दोस्तों सीरीज का एक और शानदार मैच होने वाले इस वीडियो में जानेंगे क्या कुछ हमारे स्मॉल लीग की टीम्स एंड ग्रैंड लीग की कॉम्बिनेशन रहेंगे। और इसी सीरीज के जो हमने कल मैचेस कवर किए थे ऑलमोस्ट वन साइडेड स्मॉल लीग के लिए गया था और काफ़ी लोगों ने जो वीडियो के अनुसार चेंजेस किए उन्होंने ग्रैंड लीग भी विन किए। तो इस वीडियो में दी गई इन्फॉर्मेशन आप सभी के लिए उतना ही इंपॉर्टेंट रहेगा जितना कि इस मुकाबले को विन करना और टी टेन के मैच में ज़्यादातर आप सभी को विन करना। तो इस वीडियो को एंड तक देखना ताकि हर एक लॉजिक के बारे में जानो, कौन से प्लेयर आपको दो बार बॉलिंग कराएंगे, कौन से प्लेयर किस नंबर पर बैटिंग कर रहे हैं और क्या कुछ इनका रिसेंट फॉर्म रहेगा। तो इस वीडियो को बिना स्किप के एंड तक देखना। और दोस्तों सबसे पहले जो लोग भी अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो फिर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर से प्रेस कर दीजिएगा ताकि दोस्तों आने वाले हर एक वीडियो को नोटिफिकेशन आप तक मिलते रहेंगे। और वैसे भी आप सभी लोगों का प्यार और समर्थन मिलता रहता है तो काफ़ी अच्छा लगता है। तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा। और अभी दोस्तों हम चलते हैं प्ले प्रेडिक्शन के बारे में डिटेल्स में डिस्कस कर लेते हैं। और भाइयों सबसे पहले तो आप सभी लोग देख रहे हो FANTASY CRIC FAN के telegram channel को, जहां पे जुड़ना आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। और जो लोग अभी तक हमारे telegram channel से नहीं जुड़े हो तो शायद बहुत कुछ मिस कर रहे हो। इस मैच से रिलेटेड जो भी हमारी फाइनल और एक विनिंग टीम रहेंगी, ऑप्टर लाना फाइनल टीम हम इसी telegram channel पर अपडेट कर देंगे। और जुड़ने के लिए इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे हमने आपको लिंक दे दिए हैं, तो हमारे लिंक के थ्रू जुड़ोगे तो रियल चैनल पे जुड़ पाओगे। और ज्वाइन करने के लिए जो वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक रहेगा उसी के थ्रू जुड़ना। अब देखो हमारे ही नाम से काफ़ी सारे फेक सब्सक्राइबर्स वाले चैनल है जहाँ पे लोगों को पैट टीम के नाम पे लूट रहे हैं, पर जेन्युइन एक मेरी फ्री टीम होती है जिसका लिंक आपको इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने दे दिया। तो जुड़ने के लिए जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक रहेगा उसी के थ्रू ज्वाइन करना और लास्ट मिनट तक हमारे चैनल पर एक्टिव रहना। आने वाली देखो जो भी हमारी small league and grand league की कॉम्बिनेशन रहेंगे, चाहे वो ग्रैंड लीग की टीम हो, देखो ज़्यादातर हम स्मॉल लीग की टीम पे फोकस करेंगे और ग्रैंड लीग वगैरह की टीम आपको वीडियो में मैं क्लियर कर दूंगा। तो आप सब एंड तक इसीलिए बोल रहे हैं देखो। बाकी मेरी फाइनल टीम के लिए telegram channel पे जुड़ना ज़रूर, जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे आपको लिंक मिल जाएगा। बाकी हम चलते हैं प्ले प्रेडिक्शन के बारे में बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले जानेंगे इनकी मैच इन्फो के बारे में। तो ये C B S F T ten league का जो ये बाईसवां मुकाबला जो आपको आठ बजे करीब में स्टार्ट हो रहा है। और हमेशा की तरह का जो हमारा सजेशन रहता है कि करो स्मॉल लीग इन्वेस्टमेंट करो तो लाइनअप से पहले कॉन्टेस्ट ज्वाइन करो ताकि जो कंपटीशन लेवल है सबसे लो मिले। और इनकी जो वेन्यू रहेगा शारजा क्रिकेट स्टेडियम पर मुकाबला खेला जाएगा, जिसका एवरेज स्कोर आपको अस्सी से हंड्रेड के बीच में स्कोर बनते हुए देखने को मिलेंगे। और हमारे telegram channel से भी जुड़ना बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। और काफ़ी लोग अभी तक जुड़े नहीं है तो उन लोगों से एक ही रिक्वेस्ट है, जो वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे मैंने आपको लिंक दी है उसी पर क्लिक करके जुड़ जाना। बाकी पीछे एक तरह से बैलेंसड ही नजर आएंगे जहाँ पे बैटिंग बॉलिंग दोनों के अच्छे खासे हेल्प मिले। अब रिसेंट के कुछ मैच में देखो तो थोड़ी ऐसा बॉलिंग सेक्शन से पेसर्स को अच्छे खासे हेल्प भी मिल रहा है। और उनकी जो वेन्यू स्कोरिंग पैटर्न टोटल इस ग्राउंड पे रिसेंट के तेरह मैचों में बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने नौ बार विन के, बॉलिंग फर्स्ट करने वाली टीम चार बार विन करके आ रही है। और सबसे पहले हम बात कर रहे हैं जो KWN की टीम है, इनकी proper lineup with batting order player status के बारे में। और इनकी टीम ने रिसेंट के तीन मैचों में दो विन एक लॉस के और इनकी टीम की ओर से कुमार नजर आएंगे जो ओपनिंग बैटिंग करते हुए दिख सकते हैं। राइट हैंडर बैट्समैन है। रिसेंट के दो मुकाबले में नौ और तेरह का स्कोर है टी ट्वेंटी और टी टेन करियर से भी रिकॉर्ड काफ़ी शानदार आता है। तो अभी आप इनकी रिसेंट फॉर्म ऐसा देखो तो दस दस प्लस इनसे आपको स्कोर देखने को मिलेंगे और ज़्यादातर केसेस में अगर इनकी टीम पहले बैटिंग करती है तो हम इन्हें रखेंगे। उसके बाद यहाँ पर जो है हाथ नजर आएंगे जो कि काफ़ी एज अ कंसेंसर बैट्समैन है। टी टेन के अंदर एवरेज फॉर्म और स्ट्राइक रेट काफ़ी शानदार था। रिसेंट के तीन मैचों में देखो तो चौवन, तैंतीस और उन्नीस का स्कोर है। एज अ बैटिंग से काफ़ी बेहतरीन आपको स्कोर करके दे सकते हो और आप आप अपने स्मॉली कॉम्बिनेशन में एज अ प्लेयर रखना और जीएल के टीम में कैप्टन भी कर सकते हो। अभी हम स्मॉली में इनको प्लेयर्स के तौर पर ट्राई करें। उसके बाद यहाँ पर मुर्तज़ा नजर आएंगे। देखो ये बॉलिंग बैटिंग दोनों ही करा लेते हैं, पर एज अ बैटिंग से और टी टेन करियर में भी देखें तो कुछ खास बड़ा स्कोर इनका रहा नहीं है। एज अ बॉलिंग से फॉर्म ठीक ठाक है, जो दो ओवर बॉलिंग कराएंगे पहले पारियों में तीन विकेट, उसके बाद डक पर आउट होकर वन विकेट निकाले। एज दो ओवर के बॉलिंग as T twenty career start से भी रिकॉर्ड तो काफ़ी बेहतरीन ही आपको देखने को मिलेंगे। तो आप सब एज अ प्लेयर इनको पिक कर सकते हो, पर ज़्यादातर केसेस में अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग करती है तो ही हम इन्हें रखेंगे। उसके बाद हमजा एज अ कैप्टन है, वाइस कप्तान के one of the best option grand league की भी बीस टीम क्रिएट कर दो, आप इन्हें बारह से तेरह टीम में कैप्टन कर लो। अगर वन साइडेड विनिंग करना है तो इन्होंने रिसेंट के तीन मैचों में पहले मुकाबले पचपन का स्कोर वन विकेट था, उसके बाद बारह का स्कोर वन विकेट, उसके बाद उनतीस का स्कोर वन विकेट। तेईस मैचों में टोटल इन्होंने पाँच सौ बावन रन है, उन्नीस के एवरेज, उनतीस के एवरेज और टोटल नौ विकेट के नाम है। तो ये आपको बॉलिंग और बैटिंग करा कर देंगे और आप सभी लोग इस मौली के साथ साथ मिनी जेल और ग्रैंड लीग कॉम्बिनेशन में इन्हें कैप्टन भी कर सकते हो। उसके बाद वकाश अली कुछ खास बढ़िया ना तो बैटिंग से एवरेज फॉर्म है ना तो रिसेंट के मुकाबले कुछ खास बढ़िया के, तो अभी ड्रॉप कर रहे हैं और खलील एज जी एल में ही पिक करना। बाकी इनके सिवा देखो इनके पास जो टी टेन के ज़्यादातर जो टीम के मेन बॉलर्स रहेंगे तो इस्लाम खान और यहाँ पर जो और तकीर नज़र आएंगे, जो कि ये दोनों ही ऑप्शन ये ग्रैंड लीग के सेफ रहेंगे। स्मॉलिंग में यहाँ से हम किसी को रखेंगे नहीं। और यहाँ पर जो जाहिद अली नज़र आएंगे, देखो रिसेंट के मैचों में एक विकेट से पहले वन विकेट जीरो का स्कोर था। वैसे भी दो सौ बत्तीस मैचों में ओवरऑल करियर में दो सौ सतासी विकेटें भी निकाल चुके हैं। तो जब बॉलिंग से आपको एक से दो विकेट इस मैच में निकाल सकते हैं अगर आप सब चाहो तो एज प्लेयर इनको पिक करना। और यहाँ से मोहम्मद सवादुल्ला को पिक करेंगे जो लास्ट के दो मैचों में दो और एक विकेटें निकाले। वैसे भी रिसेंट फॉर्म अभी हाल ही में जो खेले गए टी टेन के अंदर वहाँ पर भी काफ़ी बेहतरीन इनकी फॉर्म थी, तो अभी एज अ प्लेयर इनको पिक करें। बाकी बाबर इकबाल को एज अ ग्रैंड लीग में ही ट्राई करना। अब देखो हमारे पास जो अगर बेंच से कोई भी प्लेयर खेलता है यहाँ से तो इसकी सारी अपडेट्स वगैरह इन्फॉर्मेशन आपको अपने telegram channel पर देंगे। और जुड़ने के लिए वीडियो को जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक रहेगा उसी के थ्रू जुड़ना, ताकि हमारे रियल चैनल पर जुड़ो और ज्वाइन करके सिर्फ लास्ट मिनट तक हमारे चैनल पर एक्टिव रहना। बाकी अगर हम बात करेंगे जो यहाँ पर एस सी ए की टीम है, अगर इनकी प्रोबल आना विद बैटिंग ऑर्डर इनका रिसेंट फॉर्म देखें तो तीन मैचों में दो विन एक लॉस के और इनकी टीम की ओर से अंसर खान नजर आएंगे जो ओपनिंग बैटिंग करते हुए दिख सकते हैं। तीन मुकाबले खेले पंद्रह जीरो और डी एन पी रहे थे। वैसे भी कुछ खास बढ़िया इनका रिकॉर्ड रहा नहीं। वैसे भी अगर आप सब चाहो तो इन्हें आप ग्रैंड लीग्स वगैरह में ही पिक करना।
अगर आप इनका ओवरऑल करियर रिकॉर्ड देखो तो इन्होंने तीन सौ तैंतीस मैचों में टोटल बानवे सौ अड़तीस रन, कुछ भी बढ़िया ना तो बैटिंग से रिकॉर्ड है ना तो बॉलिंग से ही है। तो अभी हम इन्हें ड्रॉप कर रहे हैं और यहाँ से जैनुला की बात करें तो बैटिंग से एवरेज फॉर्म ठीक ठाक है, एक मैचों में तेईस रन रिटर्न के तीन मैचों में देखो तो इन्होंने पहले मुकाबला डक पर आउट हुए थे, उसके बाद अट्ठाईस का और बत्तीस का स्कोर है। बैटिंग से एवरेज फॉर्म स्ट्राइक रेट ठीक ठाक है। अगर आप सब चाहो तो इन दोनों में से किसी एक प्लेयर्स को अपने स्मॉलिंग में पिक करके जा सकते हो। और यहाँ पर उसके बाद मुस्लिम यार नजर आएंगे। देखो ये right hander batsman off spin bowler, सतहत्तर मैचों में तेईस सौ तिहत्तर रन है, सैंतीस के और तीन सौ एक विकेट इनके नाम है। रिसेंट के तीन चार मैचों में देखो तो अड़तीस, उसके बाद पाँच और पैंतीस का स्कोर है, बैटिंग एवरेज फॉर्म ठीक ठाक है। और ये थोड़ी ऐसे टेक्निकल एक तरह से देखें तो काफ़ी एक्सपीरियंस बैट्समैन है, जहाँ पे एक बड़ा स्कोर भी आंसर देखने को मिलेंगे इनका। टी ट्वेंटी रिसेंट दो हज़ार बाईस का भी काफ़ी सारे अरसे तक शामिल थे। तो ये इनको अभी आप एज अ प्लेयर पिक करके जाना और ग्रैंड लीग की कॉम्बिनेशन में कैप्टन भी कर सकते हो। Abdul as a grand league के डिफॉल्ट रहेंगे तो अभी हम इनको ड्रॉप करेंगे। देखो ये आपको विकेट कीपिंग से भी पॉइंट करके देंगे। तीन मैचों में दो मुकाबले फ्लॉप, एक मैच में इनका बत्तीस का स्कोर था। अभी आप इन्हें जीएल में ही रखना। बाकी फजल की बात करें तो ये टीम के एक मेन ऑलराउंडर रहेंगे जो बॉलिंग और बैटिंग करा कर देंगे। पहले पारी में भी आठ का स्कोर, वन विकेट, उसके बाद फ्लॉप गए, चार विकेटें निकाले। तो ये एक हमारे टीम के मेन बॉलर्स रहेंगे जो राइट में फास्ट बॉलर है। तो अभी एज अ प्लेयर इनको पिक करके जाएंगे। बाकी Niyaz Khan as a grand league में रखते हैं। अभी रिसेंट के दो तीन मैचों में देखो तो पहले बारियों में बारह का स्कोर, वन विकेट, उसके बाद सात का स्कोर था। रिसेंट के मैचों में भी एक विकेट निकाले। या फिर अगर आप सब चाहो तो उनीब रहमान या फिर इन दोनों में से किसी एक प्लेयर्स को रख सकते हो। ज़्यादातर सेफ रहेंगे कि आप उनीब रहमान के साथ जाओ। इससे पहले के भी रिसेंट फॉर्म देखो तो हर एक मैचों में इन्होंने एक विकेट निकाल कर दी और दो बार कंफर्म बॉलिंग डालेंगे तो एक से दो विकेटें इनको मिलना कंफर्म रहेगा। तो अभी आप इनके साथ ही जाओ, ज़्यादातर सेफ रहोगे। बाकी हर्षद देसाई की बात करें तो तीन मैचों में इन्होंने पहले मुकाबले दो विकेटें दो विकेटें as a left arm orthodox bowler है। इनकी थोड़ी काफ़ी बेहतरीन टी ट्वेंटी के अंदर भी एक्सपीरियंस, अभी रिसेंट के हाल ही में खेले गए T twenty C B S F के मैच में भी काफ़ी बढ़िया इन्होंने उनकी बॉलिंग से रिकॉर्ड था। तो अभी हम इनको एज अ प्लेयर पिक करें। बाकी इरफान और अबीदुल्ला को जीएल में ही पिक करो, कुछ भी बढ़िया रिकॉर्ड ना तो स्मॉली के लिए रहेगा ना तो ग्रैंडली के लिए रहेगा। तो यहाँ से किसी को रखेंगे नहीं। अगर इनकी बेंच से कोई भी प्लेयर यहाँ से खेलता है तो उसकी सारी इन्फॉर्मेशन अपडेट्स वगैरह आपको हमारे telegram channel पर मिलेंगे। और जुड़ने के लिए इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे मैंने आपको लिंक दे दी है, तो हमारे लिंक के थ्रू जुड़ोगे तो रियल चैनल पे जुड़ पाओगे और ज्वाइन करके सिर्फ लास्ट मिनट तक हमारे चैनल पर एक्टिव रहना। अभी दोस्तों बात करेंगे अपनी टीम कॉम्बिनेशन के बारे में। दोस्तों उसके बाद हमने यहाँ पर काफ़ी सारे रिसर्च के बाद ये टीम कॉम्बिनेशन क्रिएट किए हैं, जहाँ पे हमने विकेट कीपिंग सेशन से आयत के सिवा दूसरे कोई ऑप्शंस नहीं रखे। बाकी डिफॉल्ट प्लेयर्स रहेंगे तो खाली रहेंगे, जिसको भी ट्राई करना होगा रिस्क अपने स्मॉलिंग में पिक करना। अभी हम यहाँ से ड्रॉप करेंगे और अब्दुल खलीद भी रहने वाले। बाकी अभी हम सेफ टीम के साथ इन्वेस्टमेंट करें। देखो चेंजेस के मुताबिक अगर आप सब इनके प्लेस पे चाहो तो किसी एक विकेट कीपर को ट्राई करना तो ट्राई कर लेना। फिलहाल अभी हम इनको डिफॉल्ट प्लेयर्स के तौर पे रिस्क लिए और ऑलराउंडर सेक्शन लगभग सबका सेम रहेगा। कैप्टन या वाइस कप्तान पे ये गेम को जीता जाएगा। तो अभी देखो captain is Hamza one of the best option रहेंगे। रीजन बॉलिंग बैटिंग करा रहे हैं तो इनको इस बार दूसरे हमारे पास तो कैप्टन के लिए ऑप्शंस नहीं रहने वाले। तो बहरहाल अभी हम इन्हें कैप्टन करें। देखो वाइस कप्तान अगर आप सब चाहो तो यहाँ से फजल को भी कर सकते हो, ये ऑलमोस्ट रिसेंट मैचेस में बॉलिंग और बैटिंग दोनों ही करे तो रिकॉर्ड ठीक ठाक है, तो ये कैप्टन और वाइस कप्तान के भी सेफ रहेंगे। बाकी डिफॉल्ट ऑप्शंस के तौर पे देसाई भी रहेंगे। तो अभी हम सेम टीम के साथ इन्वेस्टमेंट करें। बाकी देखो फाइनल टीम के लिए सबसे पहले तो आप सभी को हमारे telegram channel से जुड़ो, क्योंकि आने वाले हर एक इन्फॉर्मेशन अपडेट्स वगैरह आपको telegram channel पे ही देंगे। तो अभी दोस्तों मिलते के लिए वीडियोस में किसी नेक्स्ट मैचेस की प्रेडिक्शन के साथ और फाइनल टीम के लिए telegram channel पर जुड़ना जरूर। बाकी दोस्तों मिलते हैं।